आई एनिस 24 की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में घंटा बजाएं ताकि हमारा हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे नमस्कार मैं गुपतेश्वर पांडे डीजी पी बिहार एक गलत फाहमी बहुत हो रही है लोगों को कि इसके बा लॉकडाउन चल रहा था आम जनता के लिए वैसे ही एक लॉकडाउन तीन मई तक चलेगा आपने बड़ा सयोग किया है बड़ा समर्थन दिया है बड़ा ही प्यार दिया है मेरा अमरूद है कि तीन मई तक अपने घर में रहें सरकारी कार्याले खुल गए हैं तो कुछ लो कामों संबंधित लोग आएंगे जाएंगे उनको रोड पर गाड़ी से मोटरसाइकल से चलते हुए देखकर ये ना समझ लेना कि आप भी स्वतंत्र हैं कहीं निकल सकते हैं नहीं आम जनता के लिए अभी भी लॉकडाउन वैसे ही है जैसे था हाथ जोडते हैं घर में रहिए सुरक्षित रहिए तीन मई तक बाहर मत निकलिए और जो निकलते हैं लॉकडाउन का उलंगन करते हैं तो उनके खिलाब कितनी कड़ी करवाई होती है आपको बताने की जूरतने बिहार में मजबूर होकर के लॉकडाउन के उलंगन में एक बीएसपी अस्तर के पदाधिका सब्सक्त है आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं तो किसी के लिए भी आम आदमी के लिए तीन तारीक तक बाहर घर से नहीं निकलना है यह बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए और मैं पुलिस के अपने एस पी लोगों से करना चाहता हूं डाउन दी लाइन नीचे क्लियर कर सुशना आती है बहुत कम इसी घटना होती तो हमारा नाम खराब होता ब्यार-पूलिस का नाम खराब होता है किसी पत्रकार पर हांत ना उठाए आइडिंटी पत्रकार बंदों से भी अन्रोद करूंगा कि हमारे पुलिस के लोग बहुत ही तनाव में जी रहे हैं अनवस्यक उनसे न उलजें और जब भी निकलें ग्रूप में न निकलें अकेले अपना आई काड लिकर के ही निकलें और दिनमरता से सालिंता से वो पेस आएं जब भी उनको पूछा जाए वो दिखाएं तो उनके साथ ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए आम आदमी भी कोई परेसान नहों निर्दोस पर किसी पर लाठी नहीं चलाना है पुलिस एस्टेट नहीं है वे बहुत अच्छे से विचार करके कि किसके साथ कितना क्या करवाई करनी हो करें ताकि कोई जनता में पुलिस के खिलाफ गलत मैसेज नहीं जा और जनता से भी मैं अन्रोद करूंगा कि करोना वारियर्स जो चाहे स्वास से जुड़े हुए लोग हों चाहे डॉक्टर हों या चोड़ते लेकिन उनको समान दें वो अपनी जान हथेली पर लेकर के आप लिए लड़ रहे हैं तो इस तरह की कोई बात नहीं होनी चाहिए कि किसी पुलिस कर्मी पर किसी डॉक्टर पर कोई पत्थर फेक दे कोई हमला कर दे क्योंकि ऐसा जो भी करेगा मैं पहले भी कह च अंदार भाई डीएसपी इंस्पेक्टर और एसपी साहब लोग लोग कुछ ऐसे हैं जो सामपरदाइक पोस्ट करके और किसी तरह से दो समुदायों में नफर थेलाने की कोशिश कर रहे हैं सैक्लों लोगों के ऐसी गिरफतारी हुई है जो पोस्ट करता है उसको तूरत द जीवन में ऐसी गलती करने की हिमत न करें एक बार यह हो गया सरकारी नोक्री नहीं मिलेगी चरितर सत्यापन प्रणापत्र नहीं मिलेगा जीवन में बहुत ही संकट का सामना करना पड़ेगा इसलिए मैं नौजवानों से अंदोद करता हूं चाहे किसी समदाएं के हों किस पर कुछ ऐसे लोग भी आ गये हैं जो पॉर्टल खोल खोल करके और गलत नूज अफाहें फैलाते हैं कम हैं लेकिन ऐसे लोग हैं तो ऐसे लोगों के खिलाब भी कारवाई होगी यह बात उनको ध्यान में रखना चाहिए उनकी जिम्मवारी है वह अगर मिडिया के चौते अस्तंब हैं तो उनकी जिम्मवारी है कोई भी जिम्मेदार पत्रकार इस तरह की कोई गलत अफवाह नहीं पहला सकता अपने चैनल के माध्यम से लेकिन कुछ लोग हैं तो ऐसे जो कुछ लोग हैं उनको चिन्हित करें और विचार करके उन पर कारवाई करें और मैं फिर पो यह कहना चाओंगा किसी भी स्ठिती में विहार में समप्रदाइक तो बना करके रखना है यह रिशीयों मुनीओं बलीओं के धरती है सामप्रदाइक सदभाव के धरती है हिंदु-मुसलमान यहां हमेशा सदियों से एक साथ रहते आएं हैं प्रेम और सद्वावना और प्र içटा के साथ इसको बनाकर रखना है पुलिस का सहयोग किजिए और पुलिस के लोग आप जंता का सहयोग करें जो पिमार हैं लाचार हैं रोगी हैं भूके हैं नंगे हैं हॉस्पीटल जाने की ज़रूत आइंबूलंस की ज़रूत है दवा की ज़रूत है उनकी सेवा करिए उनकी मदद करिए जनता का दिल जीती है सेवा से जीती है कि वह लाठी चला करें दिल नहीं जीत सकते तो मैं जनता से और आम पब्लिक से जो कहना था मैंने कह दिया मैं तमाम पत्रकारों से विम्रोद करता हूं कि संकट के समय में हमारा सहयोग करें मुझ समुंको वे रबह बहुत परना